So hey guys, welcome back to another video of this channel. और आज ही हमारा Reflection Of Light, जो कि हमारा physics का एक हिसाब से चैप्टर फोर्थ है, उसका सेकंड पार्ट है। तो Reflection Of Light में कल जो हमने फर्स्ट पार्ट में थोड़ा एक लाइट के बारे में इंट्रोडक्शन पढ़ लिया था कि लाइट क्या होती है, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, लाइट की हमने कुछ प्रॉपर्टी थोड़ी डिस्कशन किया था और ये पता चला था कि लाइट की डुअल नेचर होती है। वो आ, ऐसा भी कॉम्बिनेशन हो सकता है कि वो कॉन्स्टिट्यूट करती है वेव को या फिर it is made up of particles. तो आज जब हम बात करने जा रहे हैं वो हम बात करने जा रहे हैं what is reflection of light. चलिए फिर वहीं से स्टार्ट करते हैं। जो प्रोसेस होती है जिसमें लाइट किसी सरफेस में गिरने के बाद दोबारा जाती है, सेंडिंग बैक होती है उसकी, मतलब वो एक तरीके से आप कह सकते हो कि बाउंस बैक होती है लाइट, उसे हम कहते हैं Reflection Of Light. क्या चीज़? The process of sending back of light rays which fall on the surface of an object is called reflection of light. ठीक है, अभी जो Reflection Of Light है होती कैसे, अगर मैं आपको वैसे दिखाऊं तो जैसे अगर आपका ये कोई ऑब्जेक्ट है, इस पे लाइट पड़ी, ये लाइट आपकी इंसिडेंट हुई इस पे, और आप इसे कह दो ए रे है ये, ये इस पे जाने के बाद अगर ये आपका ऑब्जेक्ट एक मिरर है फॉर एग्जांपल, तो ये यहाँ पे गई लाइट और यहाँ पे एक किसी पॉइंट पे ओ, उस पर रिफ्लेक्ट होके बाउंस बैक हुई, यानी बाउंस बैक होके उसकी डायरेक्शन चेंज हुई और ऐसे इमर्ज हो गई। ठीक है, हमारी एक तरफ से इंसिडेंट हुई और दूसरी तरफ से जो बाउंस बैक होके निकली उसे हम कहेंगे Reflection Of Light, जो कि लाइट रेज का किसी सरफेस पे गिरने के बाद जो सेंडिंग बैक होती है या फिर बाउंसिंग बैक होती है उसे हम कहते हैं Reflection Of Light. अब कुछ ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो लाइट को ज़्यादा रिफ्लेक्ट करते हैं, वहीं कुछ ऑब्जेक्ट होते हैं जो लाइट को कम रिफ्लेक्ट करते हैं। वहीं पे हमारा कॉन्सेप्ट आता है डल ऑब्जेक्ट्स और शाइनिंग ऑब्जेक्ट्स का। डल ऑब्जेक्ट्स वो होते हैं हमारे जिनका अनपॉलिश सरफेस होता है। अनपॉलिश सरफेस से हमारा मतलब है थोड़ा रफ सा होगा, वाइल जो शाइनिंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं हमारे वो वो होते हैं जिनका एक ग्लॉसी आप कह सकते हो या लस्ट्रस कह सकते हो, ऐसा सरफेस होगा, ग्लॉसी, पॉलिश्ड, लस्ट्रस सरफेस। ठीक है, अब ऐसे सरफेस होगा तो जो हमारे शाइनिंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो ज़्यादा लाइट रिफ्लेक्ट करते हैं, वाइल जो आपके डल ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो कम लाइट रिफ्लेक्ट करते हैं। आपने अपने घर में देखा होगा, अगर आपके घर में जो फ्लोरिंग है वो मार्बल की है तो मार्बल थोड़ा हमारा रफ लगता है या थोड़ा उसका मैट फिनिश होता है या आप कह सकते हो अनपॉलिश्ड होता है as compare to tiles. Tiles में आप देखोगे तो कभी-कभार आपका फेस भी आप उस पर दिख, दिख सकता है क्योंकि वो शाइनिंग है तो उस पर रिफ्लेक्शन ज़्यादा होता है। हम कहते हैं कि हमारा चेहरा वो रिफ्लेक्शन होकर दिख रहा है। इस वजह से अगर आपका कोई, आपके घर में एक ऐसी विंडो है जो बहुत पुरानी है, डल हो गई, तो उस पर आप अपना रिफ्लेक्शन नहीं देख पाओगे। लेकिन अगर विंडो के पीछे कोई ऐसी डार्क चीज़ है जिसकी वजह से आपकी विंडो जो ऑलरेडी क्रिस्टल क्लियर है वो आप उसमें देखोगे तो आपको अपना चेहरा आराम से दिख जाएगा, क्योंकि शाइनिंग है, उसमें पॉलिश्ड है, इसलिए रिफ्लेक्शन की प्रॉपर्टी ज़्यादा एग्जिबिट होती है। अगर हम रिफ्लेक्टर की बात करें, सबसे अच्छा रिफ्लेक्टर कौन सा होता है, तो silver metal is the best reflector of light. ठीक है, एग्जाम्पल के लिए आप अगर ये देखोगे तो आपको इजीली पता चल जाएगा, क्योंकि जो हमारे मिरर्स होते हैं, मिरर्स में भी जो बैक साइड होती है पीछे, उसमें सिल्वर की कोटिंग होती है ग्लास शीट पे, और क्योंकि वो इजीली रिफ्लेक्ट कर पाए जिससे। ठीक है, अब प्लेन मिरर आपको इस चैप्टर में बहुत पढ़ना होगा, तो हम एक बार हम वो देख लेते हैं प्लेन मिरर का डायग्राम कैसे होता है, कैसे हम प्लेन मिरर को रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये एक सिंपल सी लाइन, और यहाँ पे थोड़े से ये आपको, या बल्कि थोड़ा और सुंदर बनाना चाहिए। ये जो आप साइड में देख रहे हो, ये छोटे-छोटे, आप कह सकते हो कट से लगे हुए हैं, ये, ये क्या है? ये तो हमारे बैक साइड है ऑफ प्लेन मिरर, और ये वाली है हमारी front side of plane mirror. जो बैक साइड है, ये, ये जो आपका पीछे वाला एरिया रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है आपका पॉलिश सरफेस। ठीक है, अब जो हमारा प्लेन मिरर होता है उसमें रिफ्लेक्शन कैसे अकर होता है? अब इससे पहले हमें कुछ कॉन्सेप्ट पढ़ना है। सबसे पहले हमें समझना है कि इंसिडेंट रे क्या होती है। तो जो ray of light mirror surface पे गिरती है उसे हम कहते हैं incident ray. Ray of light falling on the surface of mirror is called <coughs> an incident ray. Second, जो इंसिडेंट रे हमारे आती है वो एक पॉइंट पे गिरती है, तो जिस पॉइंट पे इंसिडेंट रे गिरती है उसे हम कहते हैं point of incidence. The point at which incident ray falls on the surface of mirror, वो हमारा पॉइंट ऑफ इंसिडेंस होता है। अब जो हमारी ray of light, uh, sent back by the mirror, यानी बाउंस बैक होके जो हमारी लाइट जाती है डायरेक्शन चेंज करके, उस रे ऑफ लाइट को हम कहते हैं reflected ray. The ray of light which is sent back by the mirror is called reflected ray. और अब आता है हमारा angle of incidence. Angle of incidence क्या होता है? Angle of incidence is the angle made by incident ray with the normal. Normal ray जो आपकी, अ, परपेंडिकुलरली गिरती है on the surface of mirror, ठीक है। ऐसी आपका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है, the angle made by reflected ray with the normal. और अभी सॉरी ये ख़त्म नहीं हुआ था, यह हमारा आएगा at the point of incidence.
ठीक है, और अगला हमारा है what is angle of reflection. Angle made by the reflected ray with the normal at the point of incidence is called angle of reflection. अब ये सारी बातें ध्यान रखते हुए हमें कल से स्टार्ट करना है हमारा lawsofreflectionoflight, जो कि आपका बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्पसेस के लिए। सो, फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video. अगर आपका कोई भी सजेशन हो so please comment down below, subscribe the channel and stay tuned for later updates. Thank you.